नमस्कार, Gram panchayat में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के टाइम में कोई कब किस पर हमला कर दे इसका कोई भरोसा नहीं है। सुरक्षा के चाहे कितने भी इंतजाम हों, चाहे जितने बॉडीगार्ड रख लिए जाएं, चाहे जितनी कड़ी से कड़ी व्यवस्था बना दिया जाए, हमला करने वाला अपना काम कर ही देता है। आजकल सोशल मीडिया पर एक फेमस हस्ती salman khan के बारे में बहुत सारी बातें चल रही हैं, जिन पर मैं एक एक लाइन रिसर्च किया हूं और हर एक लाइन का मैं यहां पे खंडन करने वाला हूं। सच क्या है, गल-, झूठ क्या है, गलत क्या है, सही क्या है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। salman khan कहाँ छिपे हुए हैं? सबसे पहला सवाल, salman khan कहाँ छिपे हुए हैं? अगर उनके ऊपर गोलियां चली तो कितनी गोलियां चली? हिरन के कारण क्या फिर से उनको जेल होगा? एक बार तो जेल भुगत चुके हैं, क्यों जेल गए, कितने हिरन मारे और क्यों उनको फिर से धमकियां मिल रही हैं, सारी जानकारी इसमें आपको मिलने वाली है। इस बार क्या फिर से फांसी की सजा उनको सुनाई जाएगी? पिछली बार तो सिर्फ जेल ही काट लिए। कुछ लोगों का कमेंट में पूछना है, सोशल मीडिया पे कहना है कि salman khan को इस बार फांसी की सजा मिलनी चाहिए। अरे यार, एक बार बंदा जब जेल जा चुका है, सजा भुगत चुका है, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने उसको जो सजा देना था दे दिया है, तो फिर ऐसा क्यों? गुनाहगार का अगला कदम क्या हो सकता है? ईमेल से उनको धमकियां मिल रही हैं, फोन पर उनको धमकियां मिल रही हैं, चिट्ठी से भी उनको धमकियां दी गई थी। तो salman khan पर हमला किसने कराया? कुछ लोगों का कहना है, मजाकिया सोशल मीडिया पर यह ट्रेंड चल रहा है कि स-, कैटरीना ने हो सकता है हमला कराया हो, हो सकता है कैटरीना से उन्होंने शादी नहीं किया था, अब कैटरीना उनका बदला ले रही हैं। भाई साहब, कुछ भी सोशल मीडिया पर कोई बोल देता है और इस तरह के पोस्ट को आप बिल्कुल शेयर मत किया करिए, क्योंकि मजाक को मजाक के लिए वहीं पे रहने दीजिए। गोली चली है, कोई होली नहीं हुआ है, सिर्फ गोली चली है। पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो के अंदर, हमारे साथ बने रहिएगा। यहाँ पर आपके सामने जो स्क्रीन है, असली गुनाहगार कौन है, salman par hamla क्यों हुआ, कितनी गोलियां चली, कितने बजे चली, कितने बदमाश थे जो गोलियां चलाए, सलमान की सुरक्षा व्यवस्था बढ़ी है तो कितनी व्यवस्था बढ़ी है, और सलमान को अदृश्य कर दिया गया है, कहाँ छिपा दिया गया भाई? कुछ राजनीतिक गलियारे से ये भी आवाज़ आ रही है कि salman khan तो शुरू से ही गुनाहगार था और उसको सज़ा ऐसी ही मिलनी चाहिए। कुल मिला जुला करके अब यह सिर्फ salman khan पर नहीं, अब यह एक राजनीतिक मोड़ लेगा। पूरा दिन टीवी पर इसी बात की चर्चा एक सौ इसी पर हर चैनल पर चलता हुआ आपको दिखाई देगा कि salman khan पर हमला को क्यों गोली चली, इसके ऊपर चली, गैंगस्टर था, कौन था, हिरन वाली बात तो भूल जाएंगे, बस कौन चलवाया, किसने चलवाया, क्यों चलना चाहिए, क्यों सजा होनी चाहिए, सारी बातें होती रहेंगी। लेकिन आज की वीडियो में आपको मैं उन सब चीज़ों से अलग चीज़ें बताऊंगा। पूरी बात, पूरी वीडियो कंप्लीट देखिएगा। यहाँ पर <coughs> आपको अगली स्लाइड में जो भी जानकारी है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, शाहरुख ने क्या किया, सबसे पहला सवाल। देखिए, salman khan के सबसे करीबी माने जाते हैं शाहरुख खान। शाहरुख खान ने उनकी फ़ोन पर भी हालचाल ली और जाकर के वे मिले भी और उन्हें भरोसा भी दिलाया कि कुछ नहीं होगा। किसने सबसे पहले ट्वीट किया? ट्वीट करने वालों का कोई गिनती नहीं है। salman khan के इतने फैन हैं, इतने फैन हैं, इतने फैन हैं कि ट्वीट की कोई गिनती नहीं। अगर अभी भी आप ट्विटर पर जाओगे और ट्विटर के बैकएंड टीम से पूछोगे कि salman khan के सपोर्ट में कितने ट्वीट आ चुके हैं, किसने पहले किया, तो इसका डेटा शायद वे लोग भी एग्जैक्ट नहीं दे पाएंगे। तो ये सवाल तो आपका एकदम से बेओहियात सवाल था। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने क्या किया? भाई, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने उनकी सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दिया, उनसे फोन पर बात किया और उनको सुरक्षा में रखा भी गया है। और मुंबई एसपी को यह भी बताया गया है कि उनकी सुरक्षा में ज़रूरत पड़े तो 3 से 4 प्रकार की सुरक्षा लेयर चढ़ा दी जाए। salman khan अपने फैंस को फिर कब दर्शन देंगे? उनके फैंस भी उनसे मिलना चाहते हैं, उनको देखना चाहते हैं, उनका ट्वीट देखना चाहते हैं। अभी तो salman khan ना ट्वीट कर रहे हैं, ना सोशल मीडिया पर उनका कोई बयान है, ना ही कोई वीडियो इंटरव्यू है। फैंस को भी ये चिंता है कि वे कब सामने आकर के इसका जवाब देंगे या इस पर अपनी बात रखेंगे। तो इसकी जानकारी जब भी मुझे मिलेगी तब आपको भी मिल जाएगी। salman khan का कोई भी ट्वीट, कोई भी पोस्ट, कोई भी वीडियोस किसी से बाकी नहीं रहेगा, सबको पता चलेगा।
सलमान को क्यों मिल रही हैं धमकियां, अब इसकी सच्चाई जान लेते हैं। देखिए, salman khan से जुड़ा हुआ जो केस है ना, जो बातें हैं वो बहुत पहले से हैं और आज का जो न्यू जनरेशन है, जिनकी उम्र 15 साल से लेकर के लगभग 20 साल के बीच में होगी या 22-23 साल के बीच में होगी, शायद उनको इसकी जानकारी नहीं होगी। तो उसकी जानकारी के लिए मैं बताना चाहूँगा कि बीते साल धमकी मिलने के बाद भी पुलिस ने एक शख्स के खिलाफ मामला दर्ज किया था। वहीं अब salman khan को ईमेल के जरिए धमकी मिली। आखिर salman khan को ये धमकियां क्यों मिल रही हैं? और लॉरेंस बिश्नोई, ये देखिए येलो कलर में लिखा हुआ लॉरेंस बिश्नोई क्यों उनके पीछे पड़ा है? ये मामला salman khan के काले हिरण शिकार करने वाले मामले से जुड़ा हुआ है। अब मैं आपको बताता हूँ, काले हिरण का शिकार करने के मामले से ये मामला जुड़ा हुआ है। और लॉरेंस बिश्नोई जो पीले कलर में मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, लॉरेंस बिश्नोई, अभी थोड़ी देर बाद आपको बताऊंगा ये कौन है, क्यों salman khan के पीछे पड़ा है, क्यों धमकियां देता है, क्यों चिट्ठियां भिजवाता है, क्यों फोन करवाता है, क्यों धमकियां देता है, पूरी की पूरी जानकारी आपको मिलेगी। वीडियो के एंड तक जो भी लोग बने रहेंगे सच उनके सामने होगा और उनको भी एक नॉलेज हो जाएगा कि salman khan पर हमले का वजह और बिश्नोई का वजह। देखिए, salman khan पर पहले से क्या आरोप लगा हुआ है। साल 1999 में salman khan की फिल्म आई थी हम साथ साथ हैं। 1999 में एक फिल्म आई थी हम साथ साथ हैं। जब उस फिल्म की शूटिंग चल रही थी तो उस वक्त वहीं सलमान पर आरोप है कि साल उन्नीस सौ अंठानवे में जब राजस्थान के काकड़ी में फिल्म की शूटिंग हो रही थी तो उस दौरान उन्होंने दो काले हिरण, दो काले हिरण को मारा था। इस मामले को लेकर 2018 में salman khan को 5 साल की सजा भी हुई थी। हालांकि फिर से वो जमानत पर रिहा हो गए। अब यहाँ पर आप समझिए मेरी बात को, राजस्थान जिले में, कहाँ पे? राजस्थान जिले में, सॉरी राजस्थान राज्य के काकड़ी जिले में फिल्म शूटिंग करने गए थे और फिल्म शूटिंग करने के बाद जब वो थोड़ा फुर्सत में आए तो शिकार खेलने के शौक से वहां पर जंगल में दो काले हिरण को इन्होंने मार गिराया। मतलब उस वक्त फिल्म की शूटिंग तो अलग चीज़ है, वो उनका पेशा है, बिजनेस है, व्यवसाय है, रोजी रोटी है या उनका प्रोफेशन है जो कहना। लेकिन शौकिया जिस तरह से पहले राजकुमार और राजा हुआ करते थे और जब वे फुर्सत पाते थे अपने अच्छे पल को बिताने के लिए कहीं जंगल में शिकार करने जाया करते थे। तो सलमान खान के अंदर भी उस वक्त आया कि हम भी इतने बड़े स्टार हैं, फिल्म की शूटिंग के बाद हमें भी वक्त मिला, चलिए जंगल में कुछ अच्छे पल बिताते हैं। और उन्होंने दो काले हिरण को मार गिराया। अब हिरण मारना सजा का काम है। अब सजा उनको क्या मिली, उन्हें इसके लिए 5 साल की सजा हो गई। 2018 में सलमान खान को 5 साल की सजा हो गई और जमानत करा लिए, पैसा वैसा खर्च किए, जमानत हो गई, फिर बाहर आ गए। लेकिन सिर्फ काले हिरण को मारने से संबंधित ये बात नहीं थी। अब यहाँ बात आ जाएगी धर्म पर। अब धर्म किस टाइप का, पूरी बात बताएंगे, इस वीडियो के अंदर बने रहिएगा। यहाँ पर अब बिश्नोई की बात आती है। आप थोड़ा सा अगर थोड़ा सा सब्र करेंगे तो आपको पता चल जाएगा बिश्नोई समाज क्या है, और लॉरेंस बिश्नोई कौन है, क्यों पीछे पड़ा है, क्या होने वाला है आगे, सब पता चलेगा। देखिए, बिश्नोई समाज में काले हिरण की काफ़ी इज्जत की जाती है। बिश्नोई समाज है एक, बिश्नोई बिरादरी समाज है। जिस तरह से ना हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई होते हैं, फिर उसमें कुछ आप देखेंगे उग्रवादी, माओवादी, या झारखंड में जाएंगे वहाँ भी तमाम प्रकार की प्रजातियाँ, तमाम प्रकार की जनजातियाँ हैं। तो उसी तरीके से कुछ ऐसे समाज है जिनको कहा जाता है बिश्नोई समाज, जो राजस्थान के कांकड़ी जिले में निवास करता और भी जगह निवास करता है। तो बिश्नोई समाज के लोग काले हिरण की क्या करते हैं, काफ़ी इज्जत करते हैं। उस समाज में ऐसी मान्यता है कि काला हिरण जम्बेश्वर भगवान का दूसरा जन्म है। यानी बिश्नोई समाज में काला हिरण जम्बेश्वर भगवान का दूसरा जन्म है, यानी दूसरा रूप कहा जाएगा। और इसीलिए वे लोग काले हिरण को उस तरह मानते हैं जैसे कोई शख्स अपने बच्चे को मानता है। यानी काले हिरण को बिश्नोई समाज के लोग इतना प्यार मोहब्बत देते हैं, उस तरह से मानते हैं, उस तरह से भगवान की तरह पूजते हैं जिस तरह से कोई अपने छोटे बच्चे को पालता है, मानता है। और उसी काले हिरण का शिकार, उसी काले हिरण को मारा था salman khan. अब कोर्ट ने सलमान को सजा दे दिया।
राष्ट्रीय पशु पक्षियों को मारने पर सजा होती है, अपने यहाँ ऐसा नियम है। लेकिन अब सिर्फ कोर्ट की बात सलमान तक रह गई, लेकिन जिन समाज के बच्चे को salman खान ने मारा था उस समाज से सलमान खान ने माफी नहीं मांगा। कहने का मतलब है कि अगर आप किसी व्यक्ति को जानबूझकर या गलती से नुकसान पहुंचाते हैं तो प्रशासन आपको सजा दे, आप सजा भुगत लें या जमानत पर रिहा हो जाएं, और जिस व्यक्ति का आपने दिल दुखलाया है उस व्यक्ति से अगर आप सॉरी ना बोलें तो वह व्यक्ति लंबे समय तक दुखी रहता है। वही बात है कि बिश्नोई समाज के लोग दुखी हैं इस बात को लेकर के कि salman खान ने बिश्नोई समाज के लोगों से माफ़ी नहीं मांगा है, सिर्फ कोर्ट के द्वारा जो सज़ा मिली वो सज़ा भुगत के चला गया। अब यहाँ पर भावनात्मक बात हो गई बिश्नोई समाज के लोगों के साथ कि salman खान अगर बिश्नोई समाज के लोगों से माफ़ी मांग लिए रहते तो शायद लॉरेंस बिश्नोई उनके पीछे हाथ धोकर नहीं पड़ा रहता, उनको धमकियां नहीं देता, उनको चिट्ठियां नहीं भेजता, उनको फोन नहीं करवाता और उस हिरण की हिफाजत इस तरह करते हैं। वहीं अगर किसी ने काले हिरण का शिकार किया तो उसे बिल्कुल भी माफ नहीं किया जाएगा। बिश्नोई समाज की ऐसी मान्यता है कि अगर काले हिरण का किसी ने शिकार कर दिया या मार दिया तो उसको बिश्नोई समाज के लोग माफ नहीं करते हैं। बिश्नोई समाज के लोग ऐसा मानते हैं कि वही काले हिरण के शिकार के मामले को लेकर ही लॉरेंस salman खान के पीछे पड़ा हुआ है और उसने सलमान को माफी मांगने को कहा है। यानी बिश्नोई समाज के लोग चाहते हैं कि salman खान उनसे माफी मांगे, लेकिन ऐसी कोई बात अभी तक सामने नहीं आई है कि salman खान ने उनसे माफी मांगा है। अगर मांगा होता तो बिश्नोई समाज के लोग उनको परेशान नहीं करते। यहाँ पर कंप्लीट जानकारी आपको मिली। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जिन लोगों को salman खान के इस धमकी से, इस घटना से बहुत दुख हुआ होगा, उन लोगों को इस बात की भी जानकारी होनी चाहिए कि salman खान के शिकार करने के कृत्य से किसी समाज के लोगों को भी काफ़ी दुख हुआ था और वे उसी दुख से दुखी होकर धमकियां देते रहते हैं। लेकिन ये वीडियो बनाने का ये मतलब नहीं है कि इस वक्त जो salman खान के घर पर गोलियों से हमला हुआ है, यह गोलियों का जो हमला है ये लॉरेंस बिश्नोई ने ही करवाया हो। ये वीडियो में यह वीडियो इस बात की पुष्टि नहीं करती है और न ही मैं इस बात की पुष्टि करता हूं कि धर्म सॉरी लॉरेंस बिश्नोई ने सलमान खान के घर पे बंदूकों से हमला कराया है, इस बात की पुष्टि हम नहीं करते। लेकिन यह बात जरूर है कि ये मामला सलमान खान का लॉरेंस बिश्नोई के केस से या उनसे जुड़ा हुआ है। यह बात सोशल मीडिया पे चल रही है और कोर्ट में भी ये जानकारी है और पुराने अखबारों में भी ये बातें पहले से छपी हुई हैं। और आज के फिर से अखबार के पन्नों में, मुंबई में, दिल्ली में बहुत सारी प्रतिष्ठित वेबसाइटों पर ये जानकारी उपलब्ध है, जहां से मैंने काफ़ी रिसर्च करके पता लगाया। आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Best of luck.